Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। ये देखिए mixer यहाँ से वो भाई जो सही कराने के लिए लाए थे ना, बाइक से रगड़ गई। वैसे mixer grinder में कमी क्या है आपको दिखाता हूँ मैं। सबसे पहले मैं इस mixer का प्लग लगा देता हूँ। ये देखिए हमने प्लग को लगा दिया है और ये हमारा सीरीज़ बोर्ड है, सीरीज़ का बल्ब जल चुका है। और अभी mixer को मैं ऑन करता हूँ और आपको चला के दिखाता हूँ कमी क्या है। देखिए ये हमने mixer को चलाया, अब एम्पेयर दिखाता हूँ। mixer तो चल रही है लेकिन एम्पेयर देखिए कितने ले रही है। अभी सीरीज़ पे डायरेक्ट करते ही देखो 1.3, 1.7, 2 एम्पेयर तक, मतलब मोटर से थोड़ी देर में ही 10 से 15 सेकंड में ही धुआं निकलने लगता है। इतनी ज़्यादा एम्पेयर ले रही है, इतना ज़्यादा लोड ले रही है। तो इस mixer grinder में ऐसी क्या कमी है जो इतना लोड ले रही है। मोटर भी इसकी सही है दोस्तों। इस video में हम आपको चेक करके दिखाएंगे और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, फिर आपको दोबारा से चेक कराएंगे कि ये इसके एम्पेयर जो है वो कम हुए हैं या नहीं हुए हैं। तो video आप पूरी देखना दोस्तों, एकदम बढ़िया नॉलेज देंगे। हम क्या काम करेंगे, हमारा ये जो mixer grinder है इसके कपलर को खोल देंगे।
सबसे पहले आपको हम इसकी
जो इसमें कपलर लगा हुआ है इस कपलर को मैं ओपन करूँगा और इसके बैक साइड को ओपन करूँगा। उसके बाद हम इसमें चेक करेंगे आखिर में इसमें है कमी क्या है दोस्तों। इसका ऊपर का हेड mixer का टूटा हुआ है, मतलब फिक्स नहीं है बॉडी। वैसे हम अब फिक्स कर देंगे दोबारा से। अभी जब सही होने आई है तो ये फिक्स नहीं है। तो ये देखिए अभी खुला नहीं कपलर, शायद नीचे से टाइट है, नीचे से हमें टाइट करना पड़े तब कपलर खुले। तो सबसे पहले इस mixer के तली को हम ओपन कर लेते हैं। एक मोटर है, ये इसे बोलते हैं ओपन मोटर, कॉपर की ओपन मोटर है। अब हम क्या काम करेंगे, mixer grinder के कपलर को खोलेंगे। कपलर को हमने जो आर्मेचर का पर होता है उसे पकड़ा और कपलर को खोल दिया। ये देखो अब हमारी ये मोटर दिख गई। आपको यहाँ पर बहुत ही ध्यान से देखना है, मेन कमी यहीं पर है दोस्तों। देखिए जब मैं आर्मेचर को घुमा रहा हूँ, आपको घुमा के दिखाता हूँ। ये मोटर को जब मैं घुमा रहा हूँ तो इसके साथ में इसका बुश भी घूम रहा है, जो कि नहीं घूमना चाहिए। बुश को अपनी जगह पर रुका होना चाहिए और सिर्फ साफ्ट घूमनी चाहिए। लेकिन यहाँ पर देखिए बुश भी साथ में घूम रहा है, मतलब जो आर्मेचर है, आर्मेचर की जो ये साफ्ट है mixer की और जो ये बुश है, ये आपस में चिपक गए हैं दोस्तों, और ये कवर से बुश लूज़ हो गया है। इसीलिए जब हम mixer को चलाते हैं तो बुश भी साथ में घूमता है और हाई एम्पियर हमारा mixer लेता है। इसी प्रॉब्लम को हम इस video में सॉल्व करेंगे बहुत ही आसान तरीके से। इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, mixer के जो कनेक्शन है इन पूरे कनेक्शन को हटा देना है और अपनी मोटर को बाहर निकाल लेना है। वायर सही से निकालें आप एक एक, आप समझ लेना कौन सा वायर कहाँ पे लगा है, या तो फिर उसका फ़ोटो क्लिक कर लेना, ताकि आप जब दोबारा से वायर जोड़ो और एकदम आप परफेक्ट तरीके से एकदम वर्क नहीं कर पाते हो तो आपको बहुत ही आसानी हो। अगर आप एक्सपर्ट मिस्त्री हो तो देखने की ज़रूरत ही नहीं है आपको, आप ऐसे ही तार निकालो दोबारा तो आप कनेक्शन कर ही दोगे। तो हमने mixer की मोटर को बाहर निकाल लिया है। अब इस मोटर को आपको चेक करना है। वैसे मोटर तो सही है, बस यही कमी है, मोटर चल रही थी आपने देखा था, इसका बुश फ्री है, तो इसका जो बुश है ये इसमें प्रॉपर तरीके से अगर आप लगाओगे तो लग नहीं पाता है। तो इसका सबसे जो आसान तरीका है, आप मोटर का ऊपर वाला कवर चेंज कर दो। मोटर का ऊपर वाला कवर चेंज करो कि कस्टमर भी खुश, क्योंकि mixer की लाइफ एकदम नई जैसी, जैसे नई मोटर थी सेम वैसी ही लाइफ हो जाएगी इसकी। हम मोटर के ऊपर का कवर चेंज करेंगे और आपको बताएंगे कवर कितने का आता है और हम कस्टमर से कितने रुपए लेंगे इसे रिपेयर करने के।
तो कवर चेंज करने के लिए सबसे पहले आप इसके कार्बन को निकाल दो। आपको देख लेना है कौन सा वायर कार्बन का किस साइड में लगा है, उसी साइड में दोबारा से आपको उसे लगाना है। ये दो नट आपको खोलने हैं और आपको इसके ऊपर का कवर निकाल देना है। फिर इसके अंदर न्यू कवर लगाना है। दोस्तों न्यू कवर का फ़ायदा ये है कि बुश जो बड़ी हाइड्रोलिक मशीन से लगा होता है पहले से, और वो किसी भी तरीके से mixer इतनी ज़्यादा स्पीड से चलती है ना, कितना भी तेज़ चले वो बुश कभी लूज़ नहीं होने वाला है जल्दी से, जब तक जाम नहीं होगा mixer grinder. अगर आप हाथ से ठोकते हो तो वो फिनिशिंग नहीं आती है, या फिर अगर आप उसी तरीके से लगाना चाहते हो, केवल बुश चेंज करना चाहते हो तो ड्रिल मशीन से सुराख करके आपको लगाना होगा। इस टॉपिक पे मैंने एक प्रॉपर video बना रखी है, आप हमारे चैनल पर विजिट करो, आपको वहाँ पर ये video मिल जाएगी, आप उस तरीके से लगा सकते हो। लेकिन अगर आप नए मिस्त्री हो या पुराने भी हो, मेरे हिसाब से ये तरीका सबसे बेहतर और सबसे आसान है कि आप मोटर के पूरे ऊपर के कवर को ही चेंज कर दो। ये देखिए हमने आर्मेचर को निकाल दिया है दोस्तों। इसके बाद में आपको क्या करना है, ये आर्मेचर है, ये जो मोटर के कवर में फंसा हुआ है, सबसे पहले इसे निकालना है। डायरेक्ट शाफ्ट के ऊपर चोट मत मारना, वरना आपकी जो शाफ्ट है ख़राब हो सकती है, उसकी थ्रेड ख़राब हो सकती है। उस पर पहले कपलर टाइट कर लो, उसके बाद में इस तरीके से चोट मारो जैसे मैंने मारा है। और देखो कितनी आसानी से हमारा ये जो बुश है उसने कवर को छोड़ दिया है और ये बुश बाहर आ गया है। कपलर को खोलना है वापस और आपको ये आर्मेचर बाहर निकाल लेना है। अब इस जो आर्मेचर में बुश फंसा है, इसे आसान तरीका बताऊँ क्या है निकालने का, बस इस पर थोड़ी सी प्लास से या हथौड़ी से आप चोट मारोगे और ये लूज़ पड़ जाएगा और आपका बुश निकल आएगा। उसके बाद में आपको इसके अंदर न्यू बुश लगाना है। देखिए दोस्तों एकदम इस तरीके से हमने जैसे इस पर चोट मारा और हमारा ये जो बुश है ये लूज़ हो गया और हम इस बुश को निकालेंगे। अब इसके अंदर हम नया कवर जो है वो लगाते हैं और आपको बताते हैं कितने का मिलेगा, कितना कस्टमर से लेंगे और कैसे लगेगा। तो ये पुराना मोटर का कवर है और मैं आपको अपने पास जो हमारे पास न्यू मोटर का कवर है वो देखिए, वो ये है, बढ़िया क्वालिटी का कवर है दोस्तों, ओपन मोटर का कवर बोलते हैं। अब बताता हूँ, ये देखिए अगर आप ये होलसेल में लेते हो तो ये आपको सत्तर रुपये का, साठ रुपये का, अस्सी रुपये का, जैसी कवर की क्वालिटी है उस हिसाब से इसका प्राइस होता है, साठ सत्तर अस्सी रुपये का। देखो एक नहीं बता रहा हूँ, ऊपर और नीचे दोनों का सेट मिलता है इतने रुपए का, दोनों का सेट मिलता है। कितना वेटेड कवर है आपका उस हिसाब से, मतलब अस्सी रुपये का, सत्तर अस्सी रुपये में बढ़िया क्वालिटी वाला मिल जाएगा। अगर आप हल्का लोगे तो पचास साठ का भी दोनों ऊपर नीचे का कवर मिल जाता है। उसके बाद में इसके आर्मेचर को आपको थोड़ा ऑयल लगा देना है और इसे साफ़ कर देना है। फिर हम इसमें नया कवर सेट करेंगे। ये देखिए इस तरीके, मतलब कुछ भी नहीं है, बस पुराना कवर हटाया हमने और अब एकदम सिंपल इसके अंदर न्यू कवर हमें लगा देना है और इस mixer को टाइट कर देना है। आपकी mixer फर्स्ट क्लास हो जाएगी। देखिए किस तरीके से करना है, जैसे मैं कर रहा हूँ सेम ऐसे ही आपको लगाना है। दोस्तों अब जो इसके दोनों पेज है, दोनों पेज को आपको फटाफट टाइट कर देना है और इस तरीके से हमारी मोटर का कवर लग जाएगा। जब आप पहली बार कवर लगाओगे या पहली बार क्या जब भी लगाओगे आप कवर, तो मोटर आपकी जाम रहेगी, हल्की हल्की सी जाम चलेगी। तो आपको फ्री कैसे करना है ये बताता हूँ।
देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको इसका जो बैक साइड का नट होता है उस नट को टाइट कर देना है। ये वाला जो पीछे नट है, सबसे पहले आप इस नट को टाइट कर दो। उतना टाइट करना जितना ज़रूरत हो, ना तो ज़रूरत से ज़्यादा टाइट करना, ना तो कम, मतलब एकदम नॉर्मल इसे टाइट करना है। बाद में आपको देखना है कि आपकी मोटर अभी भी जाम है। देखिए अगर अभी भी जाम है तो एक सबसे लाजवाब तरीका बताता हूँ। इसकी जो कोर है मोटर की, उस कोर के ऊपर देखिए अभी ये हमारी मोटर जाम है, इस कोर के ऊपर आपको चोट मारोगे प्लास से ना, तीन चार बार ऑटोमेटिक कवर सेट होगा। ये देखो पानी एक जैसी मैंने चोट मारी, हमारी मोटर पानी जैसी फ्री हो गई। इस तरीके से आपको काम करना है, जैसे मैंने अभी कर कर दिखाया आपको। उसके बाद में आपको इसे सेट कर लेना है मोटर को, ये नट वगैरह फुल टाइट कर देना है। हमारी जो मोटर है वो एकदम सही तरीके से फ्री हो गई है। और जो इसके कार्बन थे, कार्बन लगा दो, वैसे नए कार्बन ही डाल दो। जब इतना काम कर ही रहे हो आप तो इसमें नए कार्बन भी डाल दो दोस्तों। तो मैं इसके अंदर न्यू कार्बन लगाऊंगा, ये न्यू कार्बन ही डाल देना दोस्तों। जब इतना काम कर रहे हो तो कार्बन भी डाल ही देना। कार्बन डालने के बाद में इसको हम मोटर में फिट करेंगे। कार्बन लगाने का तरीका आसान है। देखिए दोस्तों, इस काम में हाथ की देखो क्या हालत होगी, मतलब काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है। इसीलिए मैं अभी आपको बताता हूँ इसका आपको रिपेयरिंग का सर्विस चार्ज कस्टमर से कितने रुपए लेना है। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से आपको दोनों कार्बन लगा देने हैं। उसके बाद में आपको इस mixer की मोटर को कवर में फ़िट कर देना है। ये अब हम फटाफट इस mixer की मोटर को इसकी mixer में फ़िट कर देते हैं। इस तरीके से फ़िट करना है। चारों रबड़ आपको लगानी है, इसकी जो ये चारों नक्के होते हैं, चारों नक्के लगाने हैं। फिर ऊपर से इसके कवर को रखना है और जो इस पर रबड़ वगैरह है उससे प्रॉपर तरीके से सेट कर दो जितनी होनी चाहिए। अगर कम है तो बढ़ा दो, ज़्यादा है तो कम कर दो, लेकिन एकदम सही से सेट करो, मोटर बहुत ज़्यादा अप डाउन ना हो। इस तरीके से आपको इसे रखना है। फिर आपको ऐसे mixer को पलटना है। आप उसके बाद में आपको इसके जो कनेक्शन है, प्रॉपर कनेक्शन जैसे आपने तार निकाले थे उसी तरीके से फटाफट आपको सारे कनेक्शन कर देने हैं। वैसे हमने कनेक्शन की कई वीडियो बनाई है, अगर वो वीडियो नहीं देखी तो आप ज़रूर देखना। जो मोटर में एक साइड से तीन तार निकले हैं वो स्विच के, रोटरी स्विच के वन टू थ्री पॉइंट पे लगेंगे, और जो इस मोटर की साइड से एक सिंगल वायर निकला है वो ओवरलोड स्विच पे लगेगा। उसके बाद में जो मेन लीड के दो तार होते हैं, एक दूसरे ओवरलोड के पॉइंट पे लगेगा, और जो रोटरी है उसके बीच में एक पॉइंट होता है मेन लीड का दूसरा वायर वहाँ पर लगेगा। इस तरीके से आप इसके कनेक्शन कर सकते हो दोस्तों, जैसे मैंने आपको बताया है इसी तरीके से कनेक्शन करना आप। दोस्तों इस मोटर के ऊपर वाले कवर को आपको सेट कर देना है। इसे सेट करने के बाद में जैसे ये सेट हो एकदम बढ़िया तरीके से रबड़ अगर कोई निकालनी लगानी उस हिसाब से करना। उसके बाद में इसमें हम टेपिंग कर देंगे। इसके अंदर का जो जहाँ पर पेज टाइट होते हैं वो सिस्टम टूटा हुआ है बॉडी का। पेज टाइट करने से एक प्रॉब्लम होगी दोस्तों, जहाँ पर हम ये टेप लगाएंगे ना वहाँ पर कटिंग होती है मोटर की हीट बाहर निकलने के लिए। अब जब हम टेप लगा देंगे तो वहाँ से हीट तो निकलेगा नहीं, तो हमारी mixer थोड़ी सी हीट होगी। तो इतना घबराना मत आप, इससे कोई ज़्यादा बड़ी कमी नहीं आने वाली है, क्योंकि अगर आप या फिर बॉडी चेंज कराओ उसमें आपका काफ़ी ज़्यादा खर्चा आएगा दोस्तों इसका। या फिर अगर आप ज़्यादा गर्म होती है तो mixer को थोड़ा होल्ड करके चला लेना, तो बॉडी चेंज कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हम टेपिंग से इसे रोक देते हैं। वैसे नीचे की साइड से जो जाली होती है, कटिंग होती है इसकी तली में, वहाँ से हीटिंग निकलती रहेगी mixer की।
टाइट हाथ से टेप लगाना दोस्तों, ताकि एकदम मजबूती से आपका टेप लगे, वरना ये बॉडी जो है इसे छोड़ देगी। इस तरीके से करने के बाद में आपको इसके कपलर को टाइट कर देना है और तली को टाइट कर लेना है। उसके बाद में आइए अब हम आपको दिखाते हैं ये अब कितने एम्पियर ले रही है mixer grinder. दोस्तों मैं इसका चार्ज बता देता हूँ आपको। हम कस्टमर से इस मोटर के कवर को चेंज करने का लेते हैं 200 से 250 रुपये। कार्बन भी लगाया, कवर भी चेंज कराया तो 250 रुपये हम लेंगे। कोई से 230 भी ले लेते हैं, 220 भी, जैसा मोटर का कवर है, जैसी कवर की क्वालिटी है, उस हिसाब से पैसा लेते हैं हम। इसके बाद में आपको दिखाता हूँ मैं चला के। देखिए हमने प्लग को लगा दिया, अभी सीरीज़ पे है, अब डायरेक्ट हमने कर दिया और हमारी mixer grinder चल गई। आइए एम्पियर दिखा दो। देखिए पॉइंट सिक्स, मतलब एकदम सही तरीके से हमारा ये mixer repair हो चुका है, मतलब सही तरीके से हमारा ये mixer सही हो गया है। एम्पियर पॉइंट सिक्स पॉइंट फाइव लेने लगा है, मतलब हमारा mixer grinder एकदम सही है। इस तरीके से आप जाम mixer को या फिर अगर एम्पियर ज़्यादा ले रही है, हीट हो रही है, धुआं निकल रहा है, इस तरीके से आप mixer को रिपेयर करके काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हो। अगर दोस्तों आपको हमारी ये video पसंद आई हो तो video को लाइक करें और हमारे चैनल firoz Electrical को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। मिलता हूँ ऐसे ही अगली video में अगले टॉपिक के साथ।